प्यारे बच्चों, ये आपका नेक्स्ट Assignment है। इस Assignment में मैं थोड़ा बता दूं, जैसे सबसे पहला क्वेश्चन है कि हमें ह्यूमन स्केलेटन को ड्रॉ करना है, ये आपके एक चैप्टर में दिया है। फिर कौन से पार्ट को क्या बोलते हैं उसको एरो बना के लिखना है। फिर उसको हो सके तो अगर कलर पॉसिबल हो तो वाइट कलर का है तो वाइट कलर करना, या फिर बिना कलर के भी रहने देंगे तो चलेगा। फिर उसके बाद कुछ लाइंस आपको लिखने हैं उसके बारे में, जैसे कि कौन से ह्यूमन स्केलेटन का कौन सा पार्ट क्या काम करता है, कैसे है, तो उसके बारे में आपको लिखना है। ये ऑलरेडी आपको आपके टेक्स्ट बुक में दिया हुआ है। फिर उसके बाद हमें ड्रॉ और एक्सप्लेन करना है जो डिफरेंट सेंस ऑर्गन है उनको बारे में। जैसे मान लो आइस है, नोज़ है, ईयर है, तो ये डिफरेंट डिफरेंट सेंस ऑर्गन है जिसका हमें ड्रॉ करना है और उनके बारे में अपने को लिखना भी है, ठीक है। फिर उसके बाद जो थर्ड क्वेश्चन है, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे बताया गया है कि कौन-कौन से डिजीज़ हो, होते हैं इन विटामिन के डिफिशियंसीज की वजह से, और उसके साथ में आपको प्रिमेटिव यस प्रिवेंटिव मेजर्स भी लिखने हैं कि भाई क्या ऐसा करें कि भाई ये, अ, बीमारी इस विटामिन से नहीं होगा, क्या ऐसा खाना चाहिए, तो वो सब आपको आपकी टेक्स्ट बुक में दिया हुआ है, ठीक है। फिर लास्ट क्वेश्चन है कि कम्युनिकेबल डिजीज़ को कैसे हम फैलने से रोक सकते हैं, तो उसके कम से कम छः पॉइंट अपने को लिखने हैं प्यारे बच्चों, ठीक है।